तो दोस्तों JavaScript के अभी तक के कोर्स में आप लोगों ने ये सीखा है कि आप लोग फंक्शंस का कैसे यूज़ कर सकते हो। इससे पिछली वीडियो में हमने एक मिनी कैलकुलेटर बनाना सीखा था जिसमें हमने दो इनपुट्स लिए थे और उन दो इनपुट्स में नंबर्स डाले थे और एक हमने ऑपरेशन परफॉर्म किया था। वो ऑपरेशन एडिशन हो सकता था, सब्ट्रैक्शन हो सकता था, मल्टीप्लिकेशन या डिवीजन, कुछ भी हो सकता था। आज हम लोग Loops के बारे में पढ़ेंगे, JavaScript में कितने तरीके के वैलिड Loops होते हैं और आप उनको कैसे कैसे किन सिचुएशंस में यूज़ कर सकते हो, क्योंकि हर एक लूप काम तो आपका देखिए For Loop से भी हो जाएगा, लेकिन हर एक लूप का एक अपना यूसेज है, तो आप लोग उसको कहाँ यूज़ कर सकते हो ये हम इस वीडियो में देखेंगे। तो पहले हम यहाँ पे नोट कर लेते हैं कि कितने टाइप के Loops हमारे पास JavaScript में होते हैं। एक होता है हमारे पास For Loop, एक होता है हमारे पास While Loop, एक होता है हमारे पास Do-While Loop, एक होता है हमारे पास For-In Loop और एक होता है हमारे पास For-Of Loop. तो ये पांच तरीके के Loops हमारे पास मेजरली JavaScript में होते हैं। तो एक एक करके इन सबकी एप्लीकेशन सीखते हैं, फिर देखेंगे क्या इनका एक्चुअल में यूसेज है। तो सबसे पहले आ जाते हैं अपने For Loop के बारे में। तो For Loop को आप कैसे लिखते हो? देखिए For Loop का जो सिंटैक्स है वो काफ़ी ज़्यादा सिंपल होता है JavaScript में और या किसी भी लैंग्वेज में आप बात कर लें तो। तो आपको लिखना होता है for I is equals to, पहले मैं एक वेर वेरिएबल बना लेता हूँ आई, तो इसको हम लिख देंगे let i is equals to zero, ठीक है। एक हमने आई वेरिएबल बना लिया। अब यहाँ पे मैंने लिखा for i is equals to zero, i less than equals to ten, ठीक है, और आई प्लस प्लस। अब मैं क्या करना चाहता हूँ कि JavaScript के इस For Loop की हेल्प से टेन वर्ड्स प्रिंट कराता हूँ, ज़ीरो से लेके टेन तक काउंटिंग करते हैं। तो हम क्या लिखेंगे, कॉन्सोल डॉट लॉग और यहाँ पर सिंपली आई का यूज़ कर लेंगे और ये इस तरीके से प्रिंट हो जाएगा। तो जैसे ही मैं अब यहाँ पर राइट क्लिक करूँ और इंस्पेक्ट एलिमेंट करता हूँ और कंसोल पे जाऊँगा तो मुझे क्या मिलेगा, एक मिनट, आ, मुझे क्या मिलेगा कि ज़ीरो से लेके टेन तक यहाँ पे काउंटिंग प्रिंट हो चुकी है। वो कैसे हुआ, हमारा जो लूप चला वो चला आई ज़ीरो से और हमने इसमें एक लिमिट लगाई थी कि ये टेन तक ही चलेगा और हर बार ये एक वैल्यू प्लस हो रहा था। तो इसने क्या किया, ज़ीरो से जब ये स्टार्ट हुआ था, दूसरी बार में वन हुआ, तीसरी बार में टू हुआ, चौथी बार में थ्री हुआ और ऐसे करते करते इलेवेंथ टाइम पे ये टेन हुआ और यहाँ पर टेन तक की वैल्यू प्रिंट हो गई। तो दोस्तों इस तरीके से आप लोग JavaScript में For Loop का यूज़ कर सकते हो। जब भी आपको पता हो कि आपको कब तक ये एक लूप को चलाना है तो आप लोग उस For Loop का यूज़ वहाँ पर कर सकते हो।
अब बात आती है वाइल लूप की। वाइल लूप का यूज़ क्यों करे कोई? अब मान लीजिए वाइल लूप का यूज़ तब किया जाता है जब आपको पता हो कि यार आपको ये नहीं पता कि आपको कब तक लूप चलाना है, लेकिन हाँ एक कंडीशन ऐसी आएगी जब आपकी कोई चीज़ ट्रू या फॉल्स होती है तो आपको वहाँ पे रोकना होता है। तो अब हम क्या करेंगे, वाइल लूप से भी सेम चीज़ करने की कोशिश करेंगे। मैं यहाँ पर ले लेता हूँ i is equals to zero, ठीक है, हमने i को ज़ीरो इनिशियलाइज कर लिया। अब मैं क्या करूँगा, वाइल लगा दूंगा यहाँ पे और वाइल पे लिख दूंगा i less than equals to ten, मतलब जब तक i less than हो टेन के तो आप कंसोल पर क्या करो, कंसोल पर आप लिख दो आई है। तो हमें क्या करना है, आई प्लस प्लस कर देंगे। आई प्लस प्लस का मतलब होता है सिंपली ये i equals to i plus one. तो आप लोग क्या देख रहे हो, आप लोग ये देख रहे हो कि यहाँ पर भी सेम चीज़ हुई है, ज़ीरो से लेके टेन तक की वैल्यूज़ प्रिंट हो गई हैं और ये हमारा वाइल लूप से हमने करके देख लिया। अब यहाँ पर एक चीज़ आती है कि आपका Do-While Loop क्या करता है। फिर अगर वाइल लूप सेम चीज़ करता है तो Do-While Loop भी सेम चीज़ करता होगा। जी बिल्कुल, Do-While Loop भी बिल्कुल सेम है, लेकिन अंतर सिर्फ इतना है कि अगर वाइल लूप में मैं यहाँ पर एक कंडीशन लगा देता हूँ ना कि while i is less than equal to zero, आप देखोगे यहाँ पर लेस देन ज़ीरो में एक कंडीशन लगा देता हूँ तो आप लोग देखोगे कुछ भी प्रिंट नहीं हुआ, ठीक है। यहाँ पर वाइल में आया होगा और इसने चेक किया कि आई की वैल्यू ज़ीरो है और ज़ीरो लेस देन ज़ीरो नहीं, ज़ीरो लेस देन ज़ीरो नहीं है, ज़ीरो इक्वल टू ज़ीरो होता है। तो ऐसे में इसने एक भी चीज़ प्रिंट नहीं की क्योंकि इसकी कंडीशन ही सेटिस्फाई नहीं हुई। लेकिन वहीं पर अगर मैं Do-While Loop का यूज़ करूँ, Do-While Loop कुछ इस तरीके से लगता है, जो वाइल के अंदर का आपका सिंटैक्स है वो यहाँ पर आ जाता है। और अगर मैं इसको Do-While Loop में करता हूँ तो आप देखना क्या इंटरेस्टिंग चीज़ होती है। होता क्या है ना कि ज़ीरो प्रिंट होता है, यानी कि Do-While Loop और वाइल लूप में सिर्फ इतना सा डिफरेंस है कि Do-While Loop एक तो एक बार आकर के एग्जीक्यूट होगा, यानी कि सबसे पहले वो आता है इधर, वो काम कर देता है do this, और फिर वो कंडीशन चेक करता है। तो कंडीशन चेक करने के बाद उसको पता चलता है ये तो कंडीशन सेटिस्फाई हुई नहीं, तो अगली बार नहीं जाएगा, लेकिन एक बार एग्जीक्यूट होगा ही होगा। तो यही सिर्फ छोटा सा अंतर है Do-While Loop में। तो इसमें जब हम लोग एक प्रोग्राम कर रहे होंगे ना तो हमें लगाना है while i less than ten, और यहाँ पर ये इस तरीके से हमारी पूरी पूरी काउंटिंग प्रिंट कर देगा। तो इस तरीके से हम लोग इस पर Do-While Loop में भी आ, कुछ इस तरीके से कोडिंग कर सकते हैं।
और अब जो हमारा लूप आता है ना, वो आता है For-In Loop. अब यहाँ पर गेम थोड़ा सा चेंज होगा। For-In Loop नॉर्मल चीज़ों में यूज़ नहीं होता। अब ये किस तरीके की चीज़ों में यूज़ होता है, ये यूज़ होता है ऑब्जेक्ट्स में। अब JavaScript में कुछ ऑब्जेक्ट्स बना सकते हो आप लोग। तो मैं बना लेता हूँ एक ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट का नाम मैं रख लेता हूँ पर्सन, और पर्सन की मैं दो प्रॉपर्टीज़ बना दूंगा। क्या क्या बना दूंगा, पर्सन का बना दूंगा मैं नेम, और नेम में वैल्यू डाल दूंगा मैं करण, ठीक है। और एक बना दूंगा मैं पर्सन की दूसरी प्रॉपर्टी एज, और एज में वैल्यू डाल दूंगा मैं जो भी है। और ऐसे ही मैं बना दूंगा पर्सन का रिलीजन, और इस पर भी मैं कुछ भी वैल्यू डाल दूंगा। अब मैं एक ऑब्जेक्ट बना चुका हूँ। अब क्या हो जब मुझे इस ऑब्जेक्ट की प्रॉपर्टीज़ पर लूप चलाना है, यानी कि मैं पर्सन के ऊपर लूप चलाऊं, लेकिन मुझे क्या मिले, फर्स्ट टाइम पे मिले नेम, दूसरी टाइम पे मिले एज, और तीसरी टाइम पे मिले रिलीजन। तो तब इस चीज़ में क्या करें, यहाँ पर काम आता है For-In Loop का। तो For-In Loop क्या करता है, For-In Loop सिंपली आपका, आप जब For-In Loop को लिखोगे ना, तो आप इस तरीके से लिखोगे फॉर लेट की की इन पर्सन, और यहाँ पर अगर आप लोग कॉन्सोल डॉट लॉग की करते हो तो आप देखना क्या रिजल्ट आपको मिलता है। आपको मिलता है नेम, एज और रिलीजन। तो इस तरीके से आप लोग पर्सन की इन प्रॉपर्टीज़ का लूप कैसे चला सकते हो, वो चला सकते हो आप For-In Loop का यूज़ करके। सिंटैक्स बहुत ही सिंपल है, आपको की का नाम लिखना है, इन पर्सन यानी कि पर्सन के अंदर जितनी भी प्रॉपर्टीज़ हैं आप उन पर लूप चला दो, तो इस तरीके से लूप चला देता है। अब क्या हो जब आपको इनकी वैल्यूज़ भी प्रिंट करानी है, तो मैं चाहता हूँ कि साथ में ही इनकी वैल्यूज़ प्रिंट हो जाए, तो मैं क्या करूँगा ना, यहाँ पर पहले इनकी वैल्यू निकाल लेते हैं। तो वैल्यू कैसे निकलेगी, आ, मैं बना देता हूँ एक वेरिएबल लेट की value is equals to person, इसके अंदर कुछ इस तरीके से की लिख देंगे। तो अब ये क्या करेगा कि इस की की वैल्यू भी निकालेगा साथ में। मैं प्लस करके की वैल्यू लिखता हूँ और यहाँ पर हम सेव करेंगे तो आप देखोगे कि नेम के आगे करण प्रिंट हो गया, एज के आगे 21 प्रिंट हो गया और रिलीजन के आगे हिंदी प्रिंट हो गया। तो इस तरीके से आप लोग For-In Loop का यूज़ कर सकते हो जब भी आपको अपने किसी जावास्क्रिप्ट ऑब्जेक्ट के प्रॉपर्टीज़ पर लूप चलाना है, यानी कि आपको प्रॉपर्टीज़, सारी प्रॉपर्टीज़ के ऊपर आपको लूप ओवर करना है और जानना है कि क्या क्या किस चीज़ की वैल्यू है, या कभी भी आपको किसी भी सिनेरियो में यूज़ करने को मिल रहा हो, और इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं आप लोग For-In Loop का। अब बात आती है For-Of Loop की। तो For-Of Loop क्या है, अब मैं बताता हूँ For-Of Loop का क्या यूज़ होता है। For-Of Loop और For-In Loop डिफरेंट है। For of loop normal looping के लिए यूज़ होता है। अब मैं बनाता हूँ लेट पर्सन टू। पर्सन टू में भी मैं यहाँ पे सेम प्रॉपर्टीज़ ले लूँगा। नेम ले लिया मैंने अर्जुन, एज ले ली मैंने 22 और रिलीजन मैंने ले लिया हिंदू। अब मैं क्या करूँगा, इन दोनों को एक एरे में डाल दूँगा। मैं एरे में कैसे डालते हैं, JavaScript में एरे कैसे बनाते हैं, let person A R R is equals to, इस तरीके से हमने एरे डिफाइन कर लिया, ठीक है। अब person A R R dot push person, यानी कि फर्स्ट पर्सन यानी करण को मैंने इसके अंदर पुश कर दिया। पुश क्या करता है, पुश आपकी एरे के अंदर वैल्यू को डालता है, यानी कि पर्सन एरे अभी खाली था, लेकिन इस लाइन के बाद पर्सन एरे में एक वैल्यू आ जाएगी, वो आ जाएगी करण की। Push added a object into an array, तो पुश ऑपरेशन आपका एरे में एक ऑब्जेक्ट ऐड करने के लिए यूज़ होता है। अब मैं दूसरा यहाँ पर पर्सन ऐड करूँगा तो मेरे को सेम टू सेम चीज़ लिखनी है, person array dot push person two, तो पर्सन टू भी हमारा इस एरे में पुश हो गया। अब यूज़ आता है हमारा For-Of Loop का। तो For-Of Loop क्या करता है, फॉर लेट पर्स पर लिख देते हैं ऑफ पर्सन एरे। अब पर में क्या आएगा, पहली बार में पहला पर्सन आएगा, दूसरी बार में दूसरा पर्सन आएगा। तो आप लोग अगर कंसोल डॉट लॉग लिखकर पर अगर ऐसे ही डालते हो तो आप देखना क्या प्रिंट होता है। पहली बार में पहला पर्सन प्रिंट हुआ, दूसरी बार में दूसरा पर्सन प्रिंट हुआ। अगर आपको सिर्फ इनका नाम प्रिंट कराना है तो आपको लिखना पड़ेगा पर डॉट नेम, तो आपका पहली बार में पहले पर्सन का नाम प्रिंट हुआ, दूसरी बार में दूसरे पर्सन का नाम प्रिंट हुआ। अगर आपको एज प्रिंट करानी है तो पहली बार में पहले पर्सन की एज प्रिंट हुई, दूसरी बार में दूसरे की। सिमिलरली हर एक चीज़ इसी तरीके से आप लोग For-Of Loop का यूज़ करके प्रिंट करा सकते हो। तो मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो से आपने लूप से तो JavaScript में समझ गए होंगे कि किस तरीके से सारे Loops काम करते हैं, क्या इनका यूसेज होता है, कब कब इनको आप यूज़ कर सकते हो और कैसे ये काम को आपके बहुत आसान बना सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिए और कमेंट करके बताइए कि कुछ चीज़ जो भी आपको समझ में नहीं आई, मैं कोशिश करूंगा वहीं पर उसी समय उस कमेंट को रिप्लाई करने की और आपकी प्रॉब्लम को फिक्स करने की। लेकिन फिर भी नहीं हो पाती है तो एक सेपरेट वीडियो हम बनाएंगे जिसमें सारी प्रॉब्लम्स डिस्कस करेंगे। अभी के लिए इतना ही, वेट कीजिए अगली वीडियो का क्योंकि वो भी काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है JavaScript के किसी कॉन्सेप्ट को आपको समझाने के लिए। तब तक के लिए बाय बाय।